हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे किचन में स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार tasty nashta. इस nashta को आप बनाकर महीना दिन तक आप स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको सुबह या शाम चाय पर खाने की इच्छा हो तो इनको निकालें और खाएं। और बनाने में इतना आसान है कि ये कम सामान में ही फटाफट बन के रेडी हो जाते हैं। न इनको बनाने में ज़्यादा टाइम लगता है, ना ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत है। यह हमारा बनेगा सूजी और आलू से। इन्हीं से हमारा बहुत ही chatpata tasty nashta बनेगा। इस nashta के आगे आप समोसा कचौड़ी खाना नहीं पसंद करेंगे। आइए देखते हैं कि यह nashta हमारा किस तरीके से बनेगा। एक कप हम सूजी लिए हैं। सूजी को अच्छे तरीके से छान लेंगे। आजकल बरसात में सूजी अगर मार्केट से लाएं या घर में रखा है तो उनको ज़रूर छान लें, नहीं तो कीड़े पड़ जाते हैं और इसमें झिल्लियाँ भी हो जाती हैं। इस तरीके से सूजी को हम छान लिए हैं और इसमें पानी डालकर इनको हम घोल लेंगे। पानी इतना डालेंगे कि सिर्फ सूजी को हमें फुलाना है, इसीलिए इसमें ज़्यादा पानी ना डालें। पानी कम मात्रा में डालें जिससे सिर्फ सूजी सन जाए और इनको हम कुछ देर रख देंगे। पानी के साथ सूजी जब हमारे अच्छे तरीके से फूल जाएंगे, यह nashta खाने में अंदर से उतना ही सॉफ्ट और खस्तेदार होगा। इसलिए इसमें इतना ही पानी डालकर इनको फूलने के लिए हम कुछ देर रख देते हैं। पानी हम उतना डालेंगे जितना, अगर हम एक कप सूजी लिए हैं तो आधा कप पानी इसमें आराम से लग जाता है। और इस तरीके से इनको आराम से हम टैप करके रख दिए हैं। और इस nashta में डालने के लिए आलू लिए हैं। दो मीडियम आलू है। अगर आलू आपके बड़े साइज़ के हैं तो एक आलू लें। एक कप सूजी में इतना आलू बराबर मात्रा में सही है। आलू को हम मैश कर लेंगे। मैशर से मैश करें या ग्रेट करके मैश कर लें। इस तरीके से आलू को मैश कर लेते हैं जिससे इसमें बड़े गुटके ना रहें। आलू को हम फटाफट मैश कर लिए हैं। अब इनको chatpata और tasty बनाने के लिए पैन को गैस पर रख दिए हैं। इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल। ऑयल जैसे ही गर्म होगा तो इसमें हम तड़का के लिए डाल देंगे दो चुटकी जीरा, एक चुटकी सौंफ और क्रश किया हुआ धनिया। जैसे ही इन सब का फ्लेवर हमारे ऑयल में आएगा उसके बाद इसमें हम मैश किए हुए आलू को डाल देंगे। धनिया और सौंफ जब इसमें डालते हैं तो इस नाश्ते का टेस्ट और बढ़ जाता है। और इन सबको ऑयल में कुछ देर सौते करने के बाद हम मैश किए हुए आलू को डाल देंगे और आलू को हम दो मिनट अच्छे से भून लेते हैं। हाई फ्लेम पर आलू को भून लेंगे जिससे आलू हमारे और ड्राई हो जाएं। इस nashta में आलू जितना ड्राई रहेगा यह nashta हमारा उतना ही अंदर से खस्ता बनेगा। मसालों में इसमें हम डालेंगे एक चम्मच पाव भाजी मसाला, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच अमचूर पाउडर और आधा चम्मच चाट मसाला और इन सबको हम मिक्स कर लेंगे।
मसाले भी आलू के साथ अच्छे से भुन जाए, इसलिए इनको आप अच्छे तरीके से भून लें। इसमें आलू भुना रहता है तो नाश्ता बनाने में भी सही रहता है और यह नाश्ता हमारा लंबे समय तक भी टिकता है। आलू भूनकर ठंडा होने के लिए रख दिए हैं और इधर देखेंगे सूजी अच्छे तरीके से एकदम डो के तरफ फूल गए हैं। यह ज़्यादा लिक्विड ही नहीं है, हमें इतना ही थिक सूजी को तैयार करना है। अगर सूजी आपका कुछ लिक्विड ही हो यानी इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा हो तो आप इसमें और सूजी डालकर फूलने के लिए कुछ देर रख लें। हमें इसमें बहुत ही गाढ़ा थिक ही सूजी को लेना है। सूजी अच्छे तरीके से एकदम फूल कर मैश होने लगे हैं। अब इसमें हम डालेंगे नमक। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालें। आलू में हम नमक नहीं डाले थे, उसके लिए भी इसी समय इसमें हम नमक डाल देंगे। और इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। आप चाहें तो बारीक कटा हुआ हरा मिर्चा भी डाल सकते हैं। और इसमें एक छोटा चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को अच्छे से क्रश करके इसमें डाल देते हैं। इससे इस नाश्ते का टेस्ट और बढ़ जाता है। अगर आपको कसूरी मेथी नहीं पसंद है तो आप बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। इन सबको मिलाने के बाद इसमें हम आलू को डाल देंगे और आलू को भी इसके साथ अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, जिससे सूजी और आलू एक दूसरे में मिक्स होकर एक सॉफ्ट डो के तरह बन जाए। इसीलिए आलू हमें एकदम थिक लेना है। आलू भुनने से थिक तो हो जाता है, आप चाहें तो कच्चा भी डाल सकते हैं, लेकिन उतना अच्छा थिकनेस नहीं आता है और भुनने से टेस्ट भी बढ़ जाता है और ये नाश्ता लंबे समय तक भी टिकता है। इसलिए आप आलू को भून कर ही डालें। और दोनों को मिक्स करने के बाद यह बहुत ही थिक है, इतना ही थिक हमें इनको तैयार करना है। यह एक दूसरे में मिक्स होकर अच्छे से रेडी हो गए हैं। अभी यह नाश्ता बनाने के लिए तैयार है। चलिए इसे हम फटाफट अपने नाश्ता को बना लेते हैं। आप सोचते होंगे कि यह इतना गीला है, यह किस तरीके से बनेंगे, लेकिन यह बहुत ही आराम से बन जाते हैं। इनको बनाने के लिए पैन में हम ऑयल पहले से रख दिए हैं। ऑयल हमारे मीडियम फ्लेम पर बहुत ही अच्छे से हीट हो गए हैं। ऑयल जब अच्छे से हीट हो जाएंगे तो हम छोटा छोटा गोला लेकर फ्लैट करते हुए टिक्कियाँ बनाएंगे और इसमें डालते जाएंगे। उसी समय हम टिक्कियाँ बनाएंगे और डायरेक्ट ऑयल में डाल देंगे, क्योंकि यह कुछ स्टिकी होते हैं, इसीलिए टिक्कियों को बनाकर हम पहले नहीं रखेंगे। और फटाफट ऑयल में डालने के बाद मीडियम फ्लेम पर इनको तल लेंगे। फ्लेम ज़्यादा लो नहीं करेंगे, लो फ्लेम करने से बहुत ही ज़्यादा ऑयल को ये एब्जॉर्ब कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही इनको आप अच्छे से तल लें, जिससे ये दोनों तरफ से crispy हो जाए और एक अच्छा कलर आ जाए। इनको अंदर तक अच्छे से सेकेंगे, जिससे नाश्ता हमारा अंदर से खस्तेदार बने और लंबे समय तक टिके। इनको हम एक तरफ अच्छे से सेक लिए हैं और इनको पलट लेंगे, जिससे यह दूसरे तरफ से भी गोल्डन हो जाए।
इनको सेकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, लेकिन फ्लेम को ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे क्योंकि आलू डालते हैं, आलू की वजह से इनका कलर काफ़ी जल्दी चेंज होने लगता है और यह ज़्यादा डार्क कलर में हो जाए, इसलिए फ्लेम को आप मीडियम में ही रखें। मीडियम फ्लेम में ही आराम से यह सेक कर crispy हो जाते हैं। जब यह दोनों तरफ से crispy हो जाएंगे तब इनको हम पैन से निकाल लेंगे। इस तरीके से यह नाश्ता हमारा बनके रेडी हो गया है। चलिए इनको फटाफट पैन में हम बाहर पैन से बाहर कर लेते हैं। इनको निकालते समय इस तरीके से छन्नी पर रखकर हम निकालेंगे, जिससे इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वह छन जाएगा और नाश्ता हमारा ज़्यादा ऑयल को भी नहीं एब्जॉर्ब करेगा। और इस तरीके से छन्नी पर रखकर इनको हम छान लेते हैं, तब इनको प्लेट में रखेंगे। और दूसरे बार भी हम टिक्कियों को फटाफट बनाते जाते हैं और इसमें डालते जाते हैं। इस तरीके से यह नाश्ता हमारा इतना आराम से बन जाता है, इसको बनाने में ज़्यादा झंझट नहीं है। आप इनको बनाकर आराम से फ्रिज में रख सकते हैं और जब खाने की इच्छा हो तो आप निकालें, गर्म करें और खाएं। गर्मियों में इस तरीके से आपको सुबह शाम ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा। एक बार बनाकर रख लेंगे तो आप कई दिनों तक आराम से इनको खा सकते हैं। जब हम फ्रिज से निकालकर बाहर दोबारा गर्म करते हैं तो यह पहले की तरह ही बाहर से crispy रहेंगे और अंदर से खस्तेदार रहेंगे। यह नाश्ते हमारे लगभग रेडी हो गए हैं। यह इतना crispy हैं कि छन्नी में आराम से खन खन की आवाज़ आ रही है। चलिए नाश्ता तो रेडी है। आप इनको चाहे चाय पर खाएं, चाहे अपने केचप के साथ खाएं या अपने घर में बनाए हुए खट्टी मीठी तीखी चटनियों के साथ खाएं। अगर आप इनको बनाकर एक बार रखते हैं तो आप हफ्तों दिन तक फ्रिज में रख सकते हैं। यह अंदर से खस्तेदार, बाहर से crispy होते हैं। इसको छोटे बड़े सभी पसंद करते हैं। और कसूरी मेथी और इसमें सौंफ का टेस्ट इतना अच्छा आता है कि आप एक खाएंगे तो रुक नहीं पाएंगे, बार बार आप कई पीस एक साथ खाना चाहेंगे। और बनाने में भी इतना आसान है कि एक बार बनाकर गर्मियों में रख दें तो इनको आप रोज़ खाएं। शाम के टाइम आपको समोसा लाने की ज़रूरत नहीं है, ना कोई कचौड़ी बनाने की ज़रूरत है। ये अंदर से इतना खस्तेदार है और बाहर से इतना crispy है। आइए इनको हम अपने घर के बनाए हुए खट्टी मीठी तीखी चटनियों के साथ खाते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो like करें, share करें। आप हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किए हैं तो हमसे जुड़ने के लिए और अच्छे अच्छे tasty recipe देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर subscribe करें, जिससे रोज़ आने वाले वीडियो को आप देख पाएँ और अच्छे अच्छे tasty नाश्ता और recipe को आप बना पाएँ।